आध्यात्मिक एवं व्यवहारिक मेरे जीवन के आत्म प्रेरणा स्रोत परमराध परम पूज्य सदगुरुदेव जी, मंच पर विराजमान वंदनीय संत समाज, सभा में विराजमान सम्मान्य सत्संग प्रेमी सज्जनों, भक्तिमयी माताओं एवं युवा साथियों, आप सबके बीच कुछ देर कुछ कहने का प्रयास कर रहा हूँ। सदगुरु KABIR का एक पद पद के कुछ ही पंक्तियों पर मैं निवेदन करने का प्रयास कर रहा हूँ। सदगुरु KABIR ने एक पद में कहा है, सतगुरु शरणय जाय के तामस त्यागिए, भला बुरा कही जाए तो उठी नहीं लागिए, उठी लागे सो रार रार महानीच है, जही घट उपजे क्रोध सोई घट मीच है, जो कोई गाली दे तो जवाब न दीजिए, गल अमृत तेरे पास घोरी क्यों न पीजिए, अमृत फल लिए हाथ रुचे नहीं रार को, स्वान को वही स्वभाव गहे पुनिहाड़ को, जाके जौन स्वभाव छूटे नहीं जीव सो, नीम न मीठा होए सींचे गुड़ घी सो। ये पद बहुत लंबा है सदगुरु KABIR साहब जी का। सदगुरु KABIR कहते हैं कि सदगुरु शरणय जाय के तामस त्यागिए। अभी हम सब गुरु के शरण में बैठे हुए हैं, संतों की शरण में बैठे हुए हैं। साहेब कहते हैं सदगुरु शरण जाय के तामस त्यागिए। हे मनुष्य, जब से तुमने अपने जीवन को संतों और गुरुजनों से अपने जीवन को जोड़ दिए हो, तो क्या आपके अंदर से तामस दूर हो पाया कि नहीं हो पाया? हम सब गुरु से जुड़े हुए, हम सब पुजारी, हम सब भक्त हैं। क्या जब से गुरु से जुड़े क्या हमारे जीवन में कोई परिवर्तन हो पाया कि नहीं हुआ? जब से गुरु के शरण में आए हमारे अंदर से लोभ मोह दूर हो पाया कि नहीं? हमारे जीवन में क्रोध दूर हो पाया कि नहीं? जब से गुरु के शरण में जुड़े तो हमारे जीवन से दुख दूर हुआ कि नहीं? अगर दुख दूर नहीं हुआ, मन में प्रसन्नता का फूल नहीं खिला, आनंद का फूल नहीं खिला, तो इसका मतलब क्या है कि हमारी भक्ति सही नहीं हो रही है। कोई आदमी यहाँ से रायपुर के लिए चले और छह महीना हो जाए वो रायपुर तक ना पहुंच सके, तो आप क्या कहेंगे, उस आदमी का रास्ता ही गलत है, वो रास्ता ही गलत पकड़ लिए हैं। वैसे ही हम गुरु की भक्ति कर रहे हैं, संतों की भक्ति कर रहे हैं, लेकिन हमारे जीवन से दुख दूर नहीं हुआ, तो इसका मतलब क्या, हमारा रास्ता ही गलत है। सदगुरु KABIR ने एक साखी में कहा है, चलते चलते पगु थका नग रहा नौकोस, बीच ही में डेरा पड़ा कहो कौन को दोष। चल रहे हैं, पैर थक गया, लेकिन मंजिल अभी तक नहीं मिल पाई है, तो इसका मतलब क्या है, हमारा चलना ही गलत है। गुरु की भक्ति भी कर रहे हैं, लेकिन हमारा जीवन सुंदर नहीं हो पा रहा है, मन सुंदर नहीं हो पा रहा है, हमारे जीवन में मिठास नहीं है, तो इसका मतलब क्या है कि हमारी भक्ति सही नहीं है। साहेब कहते सदगुरु शरण जाके तामस त्यागिए, गुरु के शरण में आए हो, तामस को दूर करो, अहंकार को दूर करो, लोभ मोह को दूर करो, और जितनी जीवन जिंदगी में बुराइयां हैं उन सा, सारी बुराइयों को दूर करके जीवन को सुंदर बनाओ। क्या हमारा जीवन सुंदर हो पा रहा है जब से गुरु से जुड़े हैं? ऐसे ही एक बार एक आदमी ने शिकायत किया एक गुरु से, कहा कि महाराज मैं तो भक्ति करता हूँ, मैं तो सत्संग करता हूँ, मैं तो पूजा पाठ करता हूँ, लेकिन मेरे बच्चे मुझे कहाँ नहीं मानता है, मेरे बच्चे मुझसे बहुत दूर रहता है। संत ने कहा कि आप अपने बच्चे को मेरे पास लेकर आना, मैं उसे कुछ बताऊंगा। वो आता है अपने बच्चे को लेकर, और संत ने कहा कि बेटा तुम तो, तुम्हारे पिताजी सत्संगी है, तुम्हारे पिताजी तो भक्त है, लेकिन तुम बात क्यों नहीं मानते हो पिताजी से, पिताजी से प्रेम क्यों नहीं करते हो? उस युवक ने कहा, महाराज न तो मैं सत्संग सुनता हूँ, न तो मैं मंदिर जाता हूँ, न तो मैं कोई पूजा पाठ कर्मकांड करता हूँ, अब मैं किसी संतों का विचार भी नहीं सुनता हूँ। इस गांव में सबसे बड़ा भक्त मेरे पिताजी है, सबसे बड़ा सत्संगी मेरे पिताजी है, लेकिन जितना घर में उपद्रव मेरे पिताजी मचाते हैं, जितना लड़ाई मेरे पिताजी करते हैं, शायद घर में और कोई नहीं करते हैं। तो वो सत्संग किस काम का, वो पूजा किस काम की, वो पाठ पाठ किस काम की? लोग यहाँ तक अहंकार पूर्वक भी कहते हैं, महाराज मैं तो sadaguru abhilash saheb ji से मैं दीक्षा लिया हूँ, मैं बड़े गुरुदेव जी से जुड़ा हूँ, चालीस साल पचास साल तो हो गया दीक्षा लिए हुए। बंधु याद रखना, वो आदमी जैसे ही सत्संग से उठता है तंबाकू खाना शुरू कर देता है।
आप सदगुरु अभिलाष साहेब से ही दीक्षा ले लिए, लेकिन आप तम्बाकू नहीं छोड़ पाए, आप झूठ बोलने की आदत नहीं छोड़ पाए, आप लड़ाई झगड़ा करना नहीं छोड़ पाए, तो वो दीक्षा किस काम का, वो गुरु किस काम की। आप दीक्षा ले लिए लेकिन घर गए लड़ाई वही कलह कल्पना में अपने जीवन को बिता रहे हैं, तो गुरु क्या करेंगे। यहाँ तक कि आदमी आज तो गुरु को भी बांटता चला जा रहा है, गुरु को भी बांटते हैं। आज आदमी सब कुछ तो बांट ही लेता है, घर परिवार बांट लेता है, सब कुछ बांट लेता है और गुरु को भी बांटते हैं। ऐसे ही दो भाई थे, दोनों में आपस में बहुत प्रेम था, घर स्वर्ग अच्छे पूर्वक दोनों भाई जीवन को जीते थे। तो दोनों भाई में किसी कारणवश लड़ाई हो गई, तो गांव के जो बूढ़े बुजुर्ग होते हैं वो आए, बंटवारा कर दिए, घर को सब कुछ बांट लिए। किसी ने कहा अरे भाई सब कुछ तो बांट लिए, गुरु को कहाँ बांटे, गुरु को भी बांटा जाए। सब कुछ बांट लिए, गुरु को भी बांटा जाए। अब गुरु को कैसे बांटे भाई? गांव का जो समझदार लोग रहे होंगे तो उन्होंने कहा कि देखो, एक पैर गुरु का तुम पूजना, एक पैर तुम्हारा छोटा भाई पूजेगा। एक बड़ा भाई पूजेंगे, एक पैर छोटा भाई तुम पूजना। दायां पैर और बायां पैर, दायां पैर छोटा भाई का और बायां पैर बड़े भाई के लिए। संजोग से कुछ दिन बाद गुरु भी आ गए। गुरु पहले बड़े भाई के यहाँ चले गए, बड़े भाई के यहाँ गए तो गुरु बायां पैर जो छोटा भाई का हिस्सा में जो पैर था वो गुरु जी को पता ही नहीं था कि भाई हम हम बंटवारा हो गए। जो छोटा भाई का जो पैर था वो गुरु बड़े भाई को दे दिए धोने के लिए। छोटा भाई बड़ा भाई ने कहा कि अरे ये तो दुश्मन का पैर दे दिया, तामा का लोटा होता है, गुरु जी का पैर पर जोर से मारे। बेचारे वहां से लंगड़ाए लंगड़ाए भागे छोटा भाई के यहाँ। छोटा भाई के यहाँ गए तो छोटा भाई ने पूछा गुरुदेव क्या हो गया? कहा अरे तुम्हारा भाई ने पैर पूजने पूजने के लिए मांगा, पैर धोने के लिए मैं दिया। तो उन्होंने कहा ये दुश्मन का पैर है, वो लोटा से मारा, देखो मेरे पैर में सूजन हो गया। अब छोटा भाई ने कहा कि जब मेरे भाई मेरे पैर को लोटा से मारा है तो मैं इस पैर को मैं कुल्हाड़ी से काटूंगा, मैं कुल्हाड़ी से काटूंगा। वो कुल्हाड़ी लेकर दौड़ रहे हैं, गुरु महाराज दौड़े चले जा रहे हैं। अरे गुरु महाराज रुकिए, मैं उनके पैर को, दुश्मन का पैर के मैं कुल्हाड़ी से काटूंगा। तो बंधुओं, जब आप भक्ति कर रहे, सत्संग कर रहे हैं, जब आपके मन से काम, क्रोध, लोभ, मोह, ईर्ष्या दूर नहीं हो पाया तो भक्ति किस काम की? जब प्रेम नहीं बढ़ा आपस में तो भक्ति किस काम की? सदगुरु KABIR कहते, सदगुरु शरण जाके तामस त्यागिए, ये तामस को दूर करो। सदगुरु शरण जाके तामस त्यागिए, भला बुरा कही जाए तो उठी नहीं लागिए, उठी लागे सो रार, रार महानीच है। भला बुरा, भला कहेंगे तो बुरा नहीं होगा, बुरा कहेंगे तो भला नहीं होगा। ये साहेब की कहने की शैली है। भक्ति का यही अर्थ होता है, सत्संग की कसौटी यही है कि हम अपने जीवन में कितना धारण करते हैं। किसी ने कुछ कहा, अनुकूलताएं प्रतिकूलताएं बात आती रहती है। कभी बहू ने कुछ कहा, कभी बेटा ने कुछ कहा, तो आप उसको सहते जाइए, जीवन में सहते जाइए। यही भक्ति की कसौटी है। आपने कहीं गांव में कभी आग लग जाती है तो क्या आग जहां लगती है तो क्या आप पेट्रोल लेकर जाते हैं कि पानी लेकर जाते हैं? आप पानी लेकर दौड़ते हैं। पानी, आपके बेटे अगर क्रोधित है, आपकी बहू अगर गुस्सा में है, तो आप गुस्से मत हो जाइए, वहां आप पानी बन जाइए, देखिए आपका घर स्वर्ग बन जाएगा। लेकिन वो भी क्रोध करते हैं, आप भी क्रोध करते हैं, और क्रोध में क्रोध बढ़ता चला जाता है। आग में पेट्रोल डालेंगे तो आग कभी शांत नहीं होगा, आग बढ़ता चला जाएगा। वैसे ही आप अपने परिवार को स्वर्ग बनाना चाहते हैं, घर में सुखमय जीवन जीना चाहते हैं, तो आप अपने जीवन में सहनशीलता को धारण करिए। किसी ने कुछ कहा तो आप उत्तेजित मत होइए, आप क्रोधित मत होइए, आप सहनशील बन जाइए। हीरा को जितना घिसा जाता है उसमें उतनी चमक आती है। यही भक्ति की कसौटी है। भगवान राम के जीवन में कितना दुख आया, भगवान श्री कृष्ण के जीवन में कितना दुख आया, माँ सबरी के जीवन में कितना दुख आया, अक्का महादेवी कश्मीर के संत उनके जीवन में कितना दुख आया। आप इतिहास उठाकर देख सकते हैं। क्या हम सब के जीवन में उतना दुख नहीं है? हम सब सहे अपने जीवन को, जितना सहेंगे उतना हम ऊंचा उठते चले जाएंगे। कभी किसी ने कहा जिनके पास जो होगा वही मिलेगा। एक बार अकबर ने बीरबल से कहा कि बीरबल तुम कभी गुस्से में नहीं आते हो। कहा गुस्से होने क्या बात है, गुस्सा किस बात का करूं सरकार? तो अकबर के मन में हुआ कि किसी तरीका से एक बीरबल को गुस्सा कराया जाए, गुस्से में आ जाए। जैसे बीरबल राज दरबार में पहुंचता है तो अकबर ने बीरबल को कहा, कहा सुअर के बच्चे बीरबल, को अकबर ने कहा सुअर के बच्चे, बीरबल ने कहा हुजूर के मुंह में घी और शक्कर। कहा हुजूर के मुंह में घी और शक्कर। तो अकबर ने कहा बीरबल मैंने तुम्हें तो कहा सुअर के बच्चे, तुमने कहा हुजूर के मुंह में घी और शक्कर, इसका मतलब? कहा हुजूर जिसके मुंह में जो होता वही तो निकलता है। आपके मुंह में सुअर के बच्चे था तो आपने सुअर के बच्चे निकाला, अब मेरे मुंह में घी और शक्कर था इसलिए मैंने घी और शक्कर कहा। अगर जो व्यक्ति अशांत है आपको अशांत पहुंचाएंगे, आप उनके साथ अपने जीवन को मत बिताइए। जिनके पास सदगुरु KABIR ने कहा है जो रहे करवा सो निकरे टोटी, जो जिनके पास होगा वही आपको निकाल कर देंगे। जिनके पास प्रेम होगा वो आपको प्रेम देंगे, जिनके पास शांति होगी वो आपको शांति देंगे, और जिनके पास लोभ मोह होंगे वो आपको लोभ मोह देंगे। तो जीवन को सुंदर बनाने के लिए हम संतों और गुरुजनों की शरण में है। हम सब यहाँ अपने जीवन को बदले, अपने आप को बदले। यहाँ हम कुछ नहीं बदल सकते हैं, हम सब कुछ बदल देते हैं लेकिन जीवन को नहीं बदल पाते हैं। कपड़े बदलते हैं, जूते बदलते हैं, चप्पल बदलते हैं, घर पसंद नहीं आता है घर बदल देते हैं, सब कुछ बदल लेते हैं, लेकिन आदमी जीवन को नहीं बदल पाते। ये सत्संग हम अपने जीवन को बदले, अपने आप को बदले, हम किसी को नहीं बदल सकते हैं। ऐसे ही एक बार एक संत ने कहा कि देखो जितने लोग सत्संग में आए हो, कुछ न कुछ सब अपने को बदल कर जाओ, कुछ न कुछ बदल कर जाओ। कुछ लोग बैठे हुए थे, कहा अरे भाई संत ने कहा कुछ न कुछ बदल कर जाओ, कुछ न कुछ बदलो। वो बेचारे पुराने चप्पल पहन कर आए और नए चप्पल किसी के लेकर चले गए। कहा संत ने कहा कुछ न कुछ बदल कर जाओ। बंधुओं, चप्पल बदलने से जीवन नहीं बदलता है, कपड़े बदलने से जीवन नहीं बदलता है, घर बदलने से जीवन नहीं बदलता है, चप्पल बदलने से जीवन नहीं बदलता है। जीवन बदलता है अच्छे विचारों से, अच्छे संस्कारों से और अच्छे स्वभाव से। यह संस्कार, यह विचार हमें संतों और गुरुजनों द्वारा मिलता है। तो मैं आप सबके बीच सदगुरु KABIR साहब जी के एक पद के कुछ ही पंक्तियों पर सदगुरु शरणय जाय के तामस त्यागिए, भला बुरा कही जाए तो उठी नहीं लागिए। यही भक्ति की कसौटी है, यही सत्संग की कसौटी है। हम सब गुरु के शरण में बैठे हुए हैं। यह तन है विष की वेलरी, गुरु अमृत की खान, शीश दिए गुरु मिले तो भी सस्ता जान।
हम सब बड़े सौभाग्यशाली हैं कि ऐसे महापुरुषों का सानिध्य मिला हुआ है। हम सब अपने आप को बदले, अपने जीवन को बदलकर हम इसी जीवन में सुख और शांति का अनुभव कर सकते हैं। मैं आप सबके बीच कुछ देर कुछ कहने का प्रयास किया। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। बोलिए सदगुरु KABIR साहेब की जय। एक बार जयकारा जोर से लगाए भाई। फल को रस को क्या, फल को रस को क्या कहते हैं? जूस। और जो जयकारा न करे वो कंजूस। कंजूस न बने भाई, एक बार जोर से जयकारा लगाए। बोलिए सदगुरु KABIR साहेब की जय, sadguru abhilash saheb की जय। साहेब।